नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। यूपी के प्रयागराज में वायुसेना आज शक्ति प्रदर्शन करेगी। आज इक्यानवा स्थापना दिवस है। यहाँ 100 से अधिक विमान और हेलीकॉप्टर फ्लाई पास्ट में शामिल होने जा रहे हैं। बमरौली स्थित वायु कमान के मुख्यालय पर परेड, फ्लाई पास्ट और अन्य कार्यक्रम किए जा रहे हैं। इस कार्यक्रम में वायुसेना प्रमुख air chief marshal B R Chaudhari के साथ chief of defence staff general Anil Chauhan विशेष मेहमान के तौर पर शामिल हो रहे हैं। बमरौली में परेड और फ्लाई पास्ट किया गया। परेड में पहली बार महिला अग्निवीर भी शामिल हो रही है। इसके साथ ही बहत्तर साल बाद वायुसेना को नया ध्वज मिल रहा है। लगभग दोपहर दो बजे संगम के आसमान में वायुसेना के विमान करतब दिखाएंगे। वायुसेना के इस एयर शो में पहली बार राफेल और तेजस लड़ाकू विमानों के साथ थल सेना का ध्रुव हेलीकॉप्टर और नौसेना का इक्यासी लड़ाकू विमान भी शामिल होगा। वहीं राफेल की रक्षा कमान सौंपकर आज मिग इक्कीस विदाई लेगा। प्रयागराज में वायुवीर दमखम दिखाने जा रहा है। यहाँ राफेल, जगुआर, सुखोई और मिग विमान आसमान में कलाबाजी करते दिखेंगे। यहाँ वायुसेना प्रमुख we are Chaudhari ने एयरफोर्स ने नए फ्लैग का अनावरण किया। इस ऐतिहासिक मौके पर ड्रोन के जरिए नए झंडे को आसमान में फहराया गया। भारतीय वायुसेना की स्थापना 8 अक्टूबर 1932 को हुई थी। दूसरे विश्व युद्ध के दौरान वायुसेना की ताकत को देखते हुए मार्च 1945 में फोर्स को रॉयल उपाधि दी गई, जिसके बाद रॉयल इंडिया एयरफोर्स नाम मिला। इसके बाद साल 1950 में जब भारत एक गणतंत्र बना तो आईएएफ ने रॉयल उपाधि हटा दी और फ्लैग में संशोधन किया। इसके बदलकर आईएएफ फ्लैग बनाया गया था। आईएएफ ने एक बयान में कहा कि एयरफोर्स का अब एक नया फ्लैग तैयार किया गया है। इस पर राष्ट्रीय चिन्ह के साथ ही अशोक स्तंभ और देवनागरी में सत्यमेव जयते लिखा है। अशोक स्तंभ के नीचे एक ईगल है जिसके पंख फैले हुए नजर आ रहे हैं। इसको लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट कर लिखा, वायुसेना दिवस पर सभी वायुवीरों और उनके परिवारों को शुभकामनाएं। भारत को एयरफोर्स की वीरता, प्रतिबद्धता और समर्पण पर गर्व है। उनकी महान सेवा और बलिदान यह सुनिश्चित करते हैं कि हमारा आसमान सुरक्षित है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।